Dear students, Welcome to our YouTube channel by LARBURGERS Inter-College, Myself Mrs. T.K. संक्रामख worrying सनक्रामच रोग rely का नियंदों संक्रामच क्या होता है संक्रमण क्या होता है 2-32 किमद 9 मांधege मुसद के संक्रामक रोग सं रोग ठाम के उद्व्वन कार पढ़नोंconnect क्या ब्रह संक्रामच रोग दाए एकजिंद संक्रामक रोग जब फैलता है तो यहाँ एक महामारी का रूप ले लेता है जैसा कि आप देख रहे हैं करोना वाइरस आजकल जो विस्वे में फैला हुआ है इसने भी एक महामारी का रूप ले रखा है और इससे विनास होता है इसलिए संक्रामग रोगों की रोग थाम के उपाय प्रारम से ही करना चाहिए इस प्रकार के कुछ उपाय निम्ले के लिए नमबर वन समुचित रूप से सूचना कहीं भी किसी भी व्यक्ति अत्वा व्यक्तियों को संक्रामग रोग होते ही उसकी सूचना स्वास अधिकारी अत्वा चिकर्सक को अवस्य देनी चाहिए नेक्स्ट रोगी को अलग रखना संक्रामक रोगों का सिकार हुए रोगी व्यक्ति को अन्य व्यक्तियों से अलग रखना चाहिए रोगी को किसी संक्रामक रोगों के अस्पताल में भरती करा देना चाहिए ऐसा करने से यह रोग अधिक फैलने से बच सकता है नेक्स्ट है रोग प्रतिरक्षा संक्रामक रोग के फैलते ही सभी स्वस्त लोगों को रोग की प्रतिरक्षा के उपाय करने चाहिए आप प्राया सभी संक्रामक रोगों से बचने के लिए ठीके लगवाय जाते हैं सभी स्वस्ति व्यक्तियों को ऐसे ठीके अवस्य लगवाने चाहिए नेक्स्ट रोग संप्राप्ति काल संक्रामग रोगों के पहलने पर यदि किसी व्यक्ति को रोग लगने की आशंका हो तो कुछ समय के लिए उसको अलग करके उसका निरक्षन करना चाहिए या निरक्षन रोग की संप्राप्तिकाल तक अवस्य होना चाहिए नेक्स्ट है रोगानु नास संक्रामग रोगों की रोगथाम के लिए रोग के रोगानों को नस्ट करना भी आवशक होता है रोगानों को नस्ट करने के लिए भिन्न भिन्न होबाय किये जा सकते हैं